नमस्कार बहुत स्वागत है आपका नमक एक ऐसी चीज है जो लगभग सभी भारतिये घरों में होती है सायद ही कोई इनसान होगा जिसके घर में नमक ना हो दोस्तों सनी वार का दिन टोटके तांत्री क्रियाओं से मुक्ती जादू टोने नजर दोस से मुक्ती के लिए जाना जाता है और सनी देव के नाम से तो सबसे पहले ही जाना जाता है तो सनी राहू केतू की परिसानियों से कैसे मुक्ती मिलेगी और अगर किसी ने आपके उपर जीवन में कुछ कर दिया है आपके भाग में अबरोध पैदा हो गया है तब आप क्या करेंगे तमाम समस्याओं का हल बस एक चुटकी नमक आपके ट्वैलेट में डालने से ही आपको मिल जाएगा तो चलिए हम सुरुआत करते हैं सबसे पहले घर से गरीबी दूर हटाने की गरीबी यानि नाकारा तमाक चीजे जो आपके मन मस्तिक्स को जैसे बांद कर रख दिया है आप कुछ अच्छा सोचने कर अब कुछ अच्छा Roze सबता के च्छे दिन नमक मिले हुए पानी से पोचह लगवाईए घर में एक चुटकी नमक ढाल देए पोचह वाला पानी में और उसी से लगवाईये हर दिन चेंज करना है और ब्रहस्पति बार के दिन गुरुवार के दिन पोछा मत लगवाईएगा गुरुवार के दिन पोछा ही नहीं लगाना चाहिए घर में सिर्फ जाड़ू लगाया कीजिए नकारत्मक उर जाएं खुद बखुद दूर होने लगेंगी घर में बाद विवाद एक्टिव हो जाएगा और आप कुछ करने की सोच दे लगेंगे धन आता रहे धन बचे भी जीवन में तमाम परिसानियों का अंत्वी हो जाए डॉक्टर पे कम खर्चा हो दवाईयों पर कम खर्चा हो सुरक्षा कवच कैसे बने इसके लिए आप अपने घर में एक काच की गलास में पानी रखे भर गलास या थोड़ा सा कम करें अब उसमें एक चमच नमक डाल दे अब घर के दक्षिन पस्चिम को नामे रख दे वैसे तो उसके भी नियम है आप पीछे से लाल बल लगाईये पर उतना हम आपको नहीं कहेंगे आप रख दे अगर लाल धागा है तो गलास में बांद दीजिए हलका सा इससे क्या होगा आपके जीवन में जो भी नकारात मक सकतियां है आपके घर में वो सभी ये पानी सोख लेगा और जब लगेगी पानी कम हो रहा है तो उसमें भर दे और हर मैने इसे चेंज करें अब ये पानी क्या करेंगे या तो सीन में डाले टैप खोल दे या फिर फ्लस कर दे यह सबसे अच्छा रहेगा ट्वैलेट में फ्लस करना धन प्रापती और बरकत के लिए अगर आपको जीवन में बरकत नहीं हो रही है धन नहीं आ रहा है लगातार तब क्या करेंगे आप अपने घर में अपने बेडरूम म सकते हैं एक कांच की छोटी सी कटोरी ले यह उसमें नमक रख दें भरकी ही रखिएगा कम मत रखिएगा उसमें चार-पांच लॉंग रखिएगा साबुत लॉंग टुटी-फुटी भी ना हो फूल वेगरा सब लगी भी हो अब देखिएगा बरकत कैसे होती है क्योंकि य अगर आपने प्लास्टिक में नमक रखा तो कहीं न कहीं दोस्तों जरूर लगेगा इसलिए हमेशा कांच के भी बरतन में नमक रखें और ढख कर रखिएगा क्योंकि नमक नकारत्मक सक्तियों को सोंख लेता है आप उससे खाना बनाएंगी तो आपका खाना भी दूसीत हो ऐसा करने से एक तो नकारत्मक सक्तियों आपका नमक नहीं खीचेगा और लॉंग के कारण जीवन में जो खुसियां है आनन्द वाला पार्ट है वो बढ़ा हुआ रहेगा वैसे भी लॉंग हमेशा ही आपके घर के जो भी बच्चे हैं बड़े हैं घर से बाहर जाते हैं तो एक नियम बना लें उन्हें लॉंग दें मुह में रखके निकलें तो एक दो पॉकेट में रख लें ऐसा करने से वो सुरक्षित घर वापस आएंगे इसके गैरंटी हो ज जाते हैं तो उन्हें पॉकेट में लॉंग दे दें कहें एक मुह में डालके बाहर निकलें और जब भी घर से बच्चे बड़े बाहर तो हर कोई जाता हैं बच्चे अपके हजिम्ट है यह करते हैं आपकी वाइप अफीस जाती है तब क्या करेंगे इक नियम बना ले जब पानी भरके रख दें और जब आपके घर में सभी लोग वापस आ जाते हैं तब इस पानी को उठाके किसी पेड़ पौधे में डाल दें यह सुरक्षा का बच्छ है पूरे घर का वास्तु दोस अगर हर किसी का घर तो वास्तु के नुसार तो बनानी होता है अब कहीं न कहीं वास्तु दोस भी हमारे जीवन में परिसानियां पैदा करता है इसमें क्या करेंगे इसलिए आप अपने ट्वालेट में एक काच की कटोरी में आपके ट्वालेट में खिड़की होंगी रैक होगा चज्जे होंगे कुछ तो कुछ तो जरूर होगा नहीं कुछ तो आप जो भीराकर में बिना मतलब की परिसानिया हैं वास्तु दोस हैं वह दूर हो जाते है वास्तु दोस हटाने के लिए नमट बहुत ही कारगर उपाय है अगर आप पती-पत्नी में बहुत जगरे लडाईयां होते हैं, बाद विवाद होते हैं, आप दोनों में पठती नहीं है, बंती नहीं है, तब क्या करेंगे? सनिवार के दिन ही चोटल उपाई कीजेगा, वैसे आप किसी भी दिन कर सकते हैं, उपाई के लिए कोई खास माने नहीं रखता, लेकिन सनिवार के दिन, चुकि टोने टोटके के लिए ही बना हुआ है, दोस्त दूर करने के लिए ही है, तो इस दिन आप करेंगे, तो आपको क कोई दिकत नहीं है, यूँ ही पढ़ा रहने दें, हर आट दिन में चेंज करते रहें, बस वही परक्रिया अपनाना है, दोस्तों, नकारात मक सकतियां दूर होंगे, आप देखिएगा, दिरे दिरे आप दोनों में बढ़ने लगेगी, आप दोनों में प्रेम बढ़ेगा, और जब पती-पतनी में प्रेम नहीं होता है, तो पुरा घर ही नरख हो जाता है, सबसे अदा इसका प्रभाव बच्चे पर पढ़ता है, इस बात का में सा धिहान रखिएगा, आपके मान लीजे, आप हैं, ओफिस से आते हैं, हमेशा ही चिर-चिरहाट से लगता है, घर आ घर आने से भी दोस लगता है, दूसरी बात, जब आप घर आएंगे, आपको लगे ज्यादा डिश्टर्ब हैं, तब थोरी देर आप तो रिलेक्स करते ही होंगे, नमक हाथ में थोरा सा रख लें और बैठे रहें, दो-चार, पाच मिनट, दस मिनट, अपनी इच्छा नु ममी, पापा, पढ़ने में मन नहीं लगता, क्या करें, बहुत डिस्टर्बेंस है, अच्छा नहीं लग रहा है, ऐसे में अपनों बच्चों को एक आदत दिलाईए, थोरा सा नमक वो जब जाते हैं, बाहर होस्टल में रहते हैं, लौज में रहते हैं, उन्हें देरें, एक बच्चे पढ़ने लगेंगे, पढ़ा हुआ याद रहेगा, ये शरीर की नाकारत्मक सक्तियों को सोकता है नमक, आप विस्वास नहीं होता है, तो एक दिन ट्रै करके देखें, सिफ हमारे कहने पर, अगर आपको लगता है, बिना मतलब के, हमने जैसे कहा, ओफिस से आते ह अचानक से खाना नहीं खाते हैं, और बहुत तरीकी परिसानियां उल्टी करने लगें, खाना खाते हैं, तो बार बार बीमार पढ़ते हैं, तब क्या करेंगे, आप अपने बाएं हाथ में नमक ले ले थोरा सा, अब बच्चे से के सर से ले के पैर तक सात वार वार ले, उ अगर आप खाना तो सब को घर में बनता है, खाना खाते होंगे, कभी कभी क्या होता है, दाल सबजी में नमक कम हो जाता है, लोग उपर से लेकर नमक खा लेते हैं, आप ऐसा भूल मत कीजिए, अगर नमक कम हो, तो सेंधा नमक या काला नमक, इसका ही यूज कीजिएगा, प्लेन नमक, साधा नमक, जिसे, अब आप बहुत साले नमक आते हैं, टाटा नमक, अनपुर्णा नमक, आप किसी भी नमक के यूज करते होंगे, तो ये जो नमक है, न साधा नमक, इसको उपर से लेकर नहीं खाना चाहिए, जैसे हमने की बेट रूम में की बात कही, तो आ अब सबसे अहम चीज, बीमारी, लगवाखर किसी के घर में है, कभी आपके घर में आप बीमार हो, पती पतनी बीमार है, मा अता पिता बीमार है, साथ ससूर बीमार है, बीमार कोई भी हो सकता है, जीवन में थोड़े बहुत थी बीमारियां रहती ही है, तब क्या करेंगे, आपकी बीमारी है दबाई तो खाते ही होंगे अब कभी कभी क्या होता है बड़े बुज़ुर्ग हैं दबाई सूट नहीं कर पा रही है शरीर में नकाराथमक चीजें जब बढ़ जाती है ना तब लोग बीमार बढ़ जाते है बैलेंस भी गड़ जाता है शरीर का वात पित और कफ का तब ऐसे में आप नमक जहां आप सोते हैं बेड़ है जो बेक्ति बीमार है आपके घर में उनके ठीक नीचे जहां पर उनका सर रहता है ना ठीक नीचे किसी कागज में या काच की कटूरी में नमक रख दे यह यूँ ही पड़ा रहने दे साथ दि प्रशेंज कर लिया करें कोई दिककत नहीं है आप देखिएगा उनका स्वास्त बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और उनमें एक गचब की फूर्ती आ जाएगी उनका सरीर बहुत ही तेज पूर्ट दोस्तों एक बात का हमेसा याद रखिएगा नमक किसी को हाथ हो हाथ नह नहीं देना चाहिए चाहिए वह पैकेट वाला ही नमक क्यों नहीं हो आप रख दे खुद ले लेगा दुकानदार से भी मत लीजिए नमक हांतों हाथ दोस्त लगता है तो इस बात का मेंसा ध्यान रखिएगा रिस्ते भी गड़ते हैं नमक हांतों हाथ लेने से और नमक फ झाल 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 झाल